नमस्कार, कर्दम ऋषि की भूमि और बाबाओं की नगरी कैलरम में आपका स्वागत है। हमने पहले भी एक वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि गांव में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ आएंगे और उससे पहले की तैयारियों को लेकर भी बताया था, वो कहां रुकेंगे इस बात से भी आपको अवगत कराया था। मगर उससे पहले आज आपको उन चार थोड़ चार जगहों का भी जिक्र कर दूं जहां जो कुछ नया नया उस प्रोग्राम के लिए जो MhaRudraYagh गांव कैलरम में इस वक्त चल रहा है उसके बारे में आपको बता देते हैं। एक थोड़ वो है जहां पर baba thandu nath का धाम है, जहां पर इस वक्त हवन कुंड के चारों ओर 31 जोड़े, 31 दंपत्ति जोड़े बैठे हैं और उनके साथ 31 ब्राह्मण बैठे हैं और उस परिक्रमा, हवन कुंड की परिक्रमा के तौर पर ये गांव, गांव गुहांड की ये अपील कर रहे हैं कि गांव गुहांड का सामाजिक सौहार्द बना रहे, भाईचारा बना रहे, विश्व कल्याण हो और धार्मिक भावना सब में बढ़े, इसको लेकर परम पिता परमेश्वर से आराधना कर रहे हैं। इसके साथ साथ एक थोड़ वो है जहां पर गांव का परशुराम मंदिर है, वहां पर तमाम लड्डू, जलेबी और तमाम अजीज पकवान जहां पर बनाए जा रहे हैं, वो भी एक थोड़ है। एक वो जगह है जहां पर नया नवेला मंदिर, जहां पर नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी, तो वो नया मंदिर बनकर तैयार है। वहां पर, अ, जो गांव की महिलाएं हैं, गांव गोहांड से आई महिलाएं हैं, वो भजन कीर्तन कर रही हैं। तो एक और जो 7 एकड़ भूमि है वो टेंट लगने के लिए तैयार है। और उस चीज़ का भी जिक्र कर दूं आपके सामने, जिस जिस दिन जो जो प्रोग्राम होने हैं। सबसे पहले जो 31 दंपत्ति जोड़े उस हवन कुंड के चारों ओर परिक्रमा के रूप में बैठे हैं, वो 25 तारीख तक यानी 25 मार्च तक वो बैठेंगे। 18 मार्च से लेकर प-, 25 मार्च तक वो बैठेंगे। और इसके बाद 25 तारीख को और 26 तारीख को एक कलश यात्रा भी गांव में निकाली जाएगी। गांव की 500 महिलाएं उस कलश यात्रा में शामिल होंगी। एक शोभा यात्रा भी निकाली जाएगी और शोभा यात्रा में, शोभा यात्रा के बाद उस नए नवेले मंदिर में मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। तो ये जानकारियां हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। इसके साथ साथ जो नया नवेला मंदिर है वो 131 फुट का मंदिर है, जिस पर 11 फुट का जो कलश है वो उसके ऊपर चढ़ाया जाएगा। तमाम अजीज पकवान इस वक्त परशुराम मंदिर में बन रहे हैं। और मैं इस वक्त गांव के मेन अड्डे पर मौजूद हूं और मेन ग-, अड्डे पर अपने कैमरा सहयोगी से दरखास्त करूंगा कि दिखा दीजिए जिस तरह से पूरी नगरी को, पूरे गांव को एक अयोध्या के रूप में चमका दिया गया है और गांव की साफ सफाई में जिस तरह से गांव गोहांड के लोगों का योगदान है उसको आप देख सकते हैं। और ये तकरीबन गांव के मेन अड्डे से लेकर के गांव, पूरे गांव को ये इसी तरह की सफाई पूरे गांव द्वारा की जाएगी और गांव की चकाचौंध देखने लायक होगी, जिस तरह से गांव में लड़ियां लगा दी गई हैं और पूरे अयोध्या की तरह गांव को सजा दिया गया है। इसके साथ ही गांव वालों से एक निवेदन भी किया गया है डेरे की ओर से कि 11 दिन तक यानी 18 मार्च से लेकर 28 मार्च तक 11 दिन तक शराब बेचने, खरीदने और पीने पर पाबंदी है गांव में। इसके साथ साथ 11 दिन तक कोई ताश भी नहीं खेलेगा। तो ये तमाम अपील गांव वालों की से डेरे ने की है। तो ये तमाम जानकारी हम आपको साझा कर रहे हैं और इसके साथ गांव के कैलरम गांव के मेन अड्डे से इस वक्त हम जुड़ चुके हैं और सफाई आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि गांव के ट्रैक्टर, झाड़ू और तांसले लेकर लोग आए हुए हैं और गांव की साफ सफाई कर रहे हैं। तो पूरे गांव गोहांड का सहयोग इस वक्त मिल रहा है और 18 से 28 तक जिस तरह से ये प्रोग्राम चलेगा और Yogi आदित्यनाथ उनका आने का अनुमान है कि वो 27 मार्च की शाम को आएंगे, यहाँ पर रुकेंगे भी और तमाम जिस मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा की गई है वहाँ भी वो जाएंगे। तो इन तमाम जो छोटा सा गांव है कैथल ज़िले का, ये तमाम पूरे हरियाणा के पटल पर उभर कर आएगा। गांव गोहांड को भी ये उम्मीद है और साथ ही आसपास के जो गांव हैं उनमें सामाजिक सौहार्द बढ़े, भाईचारा बढ़े, एकता की भावना बढ़े, इसको लेकर भी ये एक संत समाज की एक बड़ी अपील कह सकते हैं। मेरे ठीक पीछे आप उस जगह को देख रहे हैं जहां पर दो दिन का भंडारे का प्रोग्राम होगा। 27 और 28 मार्च को यहां पर भंडारा लगाया जाएगा और 27 मार्च को जो एक सांस्कृतिक प्रोग्राम भी इसके लिए रखा गया है। इसके साथ साथ हेलीकॉप्टरों के माध्यम से दो दिन पुष्प वर्षा भी होगी। तो सात एकड़ की ज़मीन को आप देख सकते हैं ये तस्वीरों में, जहां पर भंडारे का प्रोग्राम होगा, टेंट लगाया जाएगा, पूरी तैयारियां जोरों जोरों शोरों से चल रही हैं। और आप तस्वीरों में देख सकते हैं ट्रैक्टर ट्रैक्टर मौजूद है, टेंट का सामान मौजूद है यहाँ पर और ग्रामीणों के सहयोग से इस पूरे टेंट, इस पूरे पंडाल को बनाया जाएगा। और सात एकड़ की ज़मीन जिस तरह से दो दिन का पूरे के पूरे दो दिन भंडारा चलेगा और गांव कैलरम और तितरम का इसमें पूरी तरह से सहयोग रहेगा। और ये तस्वीरें आपको सीधी इसलिए दिखाई जा रही हैं क्योंकि पूरे गांव में इन्हीं दो दिन चूल्हा नहीं चढ़ेगा, क्योंकि सभी इन्हीं जगह से इस इसी जगह से जो है ग्रामीण प्रसाद छकेंगे या प्रसाद ग्रहण करेंगे। तो सात एकड़ की ज़मीन पर जो पूरा भंडारे का प्रोग्राम है वो आप तस्वीरों में देख सकते हैं। कैमरा सहयोगी अजय के साथ मैं अजय कुमार, कैलरम।